नमस्कार सभी पशुपालक भाईयों को राम राम मैं आपका भाई हनुमान परशाद आपके अपने यूटूब चैनल पे सभी पशुपालक भाईयों का हार्दिक अभिनंदन करता हूँ और जो पशुपालक भाई आज हमारी इस वीडियो को पहली बार देख पा रहे हैं तो अपने ही चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में दी गए गेंटी के निशान को जरूर से दबा लें जी ताकि हर एक नहीं आने वाली वीडियो और ने ने पशुदन की जान करें आपको समय समय पर मिलती रहे आज हम आपके लिए दूसरे ब्यात की एक जोटी लेके आएं जी काफी साफसुतरी जोटी आज की वीडियो में देख सकते हैं थोड़ा गरीब गरस्याई ये तो ऐसे लगता है जी कुछ पशु हमारे डैरी फार्म पे ने आता है तो एक दो दिन खाड़ा बिना थुड़ा कम करता है जिसकी वज़े से पशु थुड़ा आपको देखने में इस तरह लगता है तो ये जोटी अपने दूसरे ब्याई है जी ब्याई को 20 दिन हो चुके हैं मौके पर जोटी में 12-13 लेटर दूद थंदा तयार है जी कोई भी भाई दो समय से तिन समय की मिल्किंग चेक करके देख सकता है जा हमारे डैरी फार्म पे विजिट करके अपने हातों से दूद निकाल कर देख सकता है जी और एनिट टाइम हमारे डैरी फार्म पे 15 से 20 बैस अवलेबल रहती है कोई भी भाई इस बैस को परचेज कर सकता है और कहीं भी ट्रांसपर्ट करवा सकता है ट्रांसपर्ट की जो फैसलिटी है एर स्टेट के लिए अवलेबल है काफी शांदर अडर क्वाल्टी की जोटी आज की वीडियो में और बिल्कुल नरमदार किये जी कोई धार में आपको चर्रा वर्रा देखने को नहीं मिलेगा प्रायज की बात की जाए तो प्रायज उन्यों बत्तर जार पे डिमांड के जा रहे है बत्तर यार में ये आपके घर पहुंचा दी जाएगी कोई एक्स्ट्रा चार्ज आपको नहीं देना होगा और अधिक जानकर इप्राप्त करने के लिए आप हमारे निच्चे दिएगे नमबरों पर समपर कर सकते हैं आज का पोस्टन आपको कैसा लगा सभी भाई कोमेंट में जुरूर बताएं तो सभी भाईयों को राम राम धन्यवाद रादे रादे मिलते किसी और वीडियो को साथ राम राम